Welcome to coding junction. मैं अभय कुमार आपके लिए लेकर के आया हूँ न्यू वीडियो, जहां पर आज हम सीखने वाले हैं कि केवल किसी के नाम से उसके social media अकाउंट्स को कैसे Find कर सकते हैं। तो हम यहां पर ऑटोमेशन टूल के थ्रू भी हम सर्च करके देखेंगे कि कैसे हम केवल नाम के जरिए किसी भी पर्सन या फिर किसी कंपनी के social media अकाउंट्स को Find कर सकते हैं। एंड एक हम मैनुअली प्रोसेस भी यहाँ पर देखने वाले हैं कि कैसे आप केवल नाम के थ्रू किसी के अकाउंट्स को Find कर सकते हैं। तो ये वीडियो केवल एजुकेशनल पर्पस है, इसका कोई भी मिसयूज़ आप ना करें। तो इस चीज़ का यूज़ आप किसी स्कैमर या फिर किसी फ्रॉड कंपनी का पता लगाने के लिए ले सकते हैं। Cyber security and ethical hacking से रिलेटेड प्रैक्टिकली वीडियोस देखने के लिए अभी हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। अगर आप ethical hacking exclusive course join करना चाहते हैं या फिर network pen testing, web application penetration testing या फिर बग बाउंटी जैसे कोर्सेज को ज्वाइन करना चाहते हैं तो नीचे दिए गए नंबर पर कॉन्टैक्ट करके आप इन्फॉर्मेशन ले सकते हैं एंड आप इनरोल कर सकते हैं। तो सबसे पहले हम यहाँ पर क्या करेंगे, अपने टर्मिनल को ऑन कर लेंगे, अपने टर्मिनल को यहाँ पर जूम करेंगे। तो आप देख सकते हैं कि हम डेस्कटॉप पर आ चुके हैं। अभी हम क्या करेंगे, एलएस करके देख लेते हैं। तो आप देख सकते हैं कि यहाँ पर कोई भी डायरेक्टरी एंड फाइल नहीं है। तो हम क्या करेंगे, अपने क्रोम ब्राउज़र को ओपन कर लेंगे पहले एंड यहाँ हमें सर्च करना है Sherlock गिटहब, एंटर करेंगे। तो आपको जो पहला लिंक दिख रहा है इस पर आपको क्लिक कर देना है। एंड आप देख सकते हैं कि यहाँ पर आपको कोड दिखा रहा है, इस कोड को आप कॉपी कर लेंगे यहाँ से, या फिर आप स्क्रॉल डाउन करके इसका प्रोसेस देख सकते हैं पूरा कि कैसे कैसे इसको इंस्टॉल करना है। तो हम क्या करेंगे, अपने टर्मिनल पर जा करके इस कमांड को पेस्ट कर देंगे एंड आगे लिखना है गिट क्लोन। किसी भी गिटहब से हम टूल को जब इंस्टॉल करते हैं तो सबसे पहले हम क्या लिखते हैं, गिट क्लोन, स्पेस दे करके एंटर करेंगे। तो आप देख सकते हैं कि यहाँ पर ये हंड्रेड परसेंट डन हो चुका है। तो अभी हम इसको क्लियर कर लेते हैं पहले और एल एस करके देखेंगे। एल एस जैसे ही किया तो आप देख सकते हैं कि Sherlock यहाँ पर आ रहा है। तो हम क्या करेंगे, सी डी Sherlock करेंगे, एंटर करेंगे। तो इसके अंदर हम अब आ चुके हैं। एल एस करके देखेंगे तो यहाँ पर काफ़ी सारी फाइल्स हैं। तो हम जाएंगे अपने क्रोम ब्राउज़र पर और यहाँ से आपको क्या करना है, इस कमांड को कॉपी कर लेना है। पाइथन वाली कमांड को कॉपी करेंगे, जाएंगे अपने टर्मिनल पर और पेस्ट करके एंटर करेंगे। तो इसको जितने भी पैकेजेस रिक्वायर्ड होंगे उन्हें यहाँ पर इंस्टॉल कर लेगा। तो आप देख सकते हैं कि ये भी डन हो चुका है। तो हम क्लियर करेंगे यहाँ पर एंड जाएंगे अपने ब्राउज़र पर। अब हमें देखना है कि इसको कैसे रन करा सकते हैं, तो ये भी हमें पता होना चाहिए। तो आप देख सकते हैं कि यहाँ पर इसकी हेल्प कैसे चेक कर सकते हैं पाइथन थ्री के ज़रिए। तो हम यहाँ पर इस कमांड को पेस्ट कर देंगे, Python three space Sherlock hyphen hyphen help, enter करेंगे। तो इसको कैसे यूज़ लेना है वो आप यहाँ पर देख सकते हो कि कैसे कैसे आपको पैरामीटर सेट करना है। तो हम क्या करेंगे, सिंपली इसको क्लियर कर लेते हैं।
लिखेंगे पाइथन थ्री Sherlock एंड यहाँ पर हम क्या करते हैं, coding Junction, इसी को सर्च करके देख लेते हैं। एंटर करेंगे, इसे मिनिमाइज कर देते हैं और आपको वेट करना है यहाँ पर। ये अलग-अलग प्लेटफॉर्म्स पर जा करके coding Junction के नाम के जो जो अकाउंट्स है उन सभी को यहाँ पर ला करके शो करेगा। तो आपको यहाँ पर वेट करना है अभी। तो आप देख सकते हैं कि यहाँ पर ये कंप्लीट हो चुका है। अभी हम क्या करते हैं, इसको मैक्सिमाइज करके देख लेते हैं कितने सारे अकाउंट्स इसने Find किए हैं यहाँ पर, कितने कितने प्लेटफॉर्म पर इसने Find करके दिए हैं। तो इसने सर्च कंप्लीटेड किया विद 22 रिजल्ट्स। यहाँ पर इसने 22 रिजल्ट्स दिए हमें। तो हम क्या करेंगे, सबसे पहले गिटहब का लिंक इसको कॉपी करके ब्राउजर पर जा करके ओपन करके देख लेते हैं। तो आप देख सकते हैं कि गिटहब का अकाउंट है यहाँ पर coding Junction के नाम से। इसको क्लोज करके हम जाएंगे टर्मिनल पर एंड यहाँ पर हम इस रंबल वाले लिंक को भी कॉपी करके देख लेते हैं। वर्डप्रेस का भी यहाँ पर आपको शो हो रहा है, तो हम रंबल वाले को कॉपी करके न्यू टैब ओपन करके पेस्ट करके देख लेते हैं। तो आप देख सकते हैं कि रंबल पर भी coding Junction का एक अकाउंट है। तो यहाँ पर ऐसे आप इंफॉर्मेशन गैदरिंग परफॉर्म कर सकते हैं। तो आप इन सभी लिंक्स को ओपन कर करके चेक कर सकते हैं कि ऑटोमेशन में आपको क्या-क्या डिटेल्स मिली हैं। ये जो हमने ऑटोमेशन का टूल यहाँ पर Sherlock को यूज लिया, ये आपको अच्छे से समझ में आ गया होगा। अभी हम क्या करते हैं कि मैनुअली क्या प्रोसेस परफॉर्म कर सकते हैं उसको हम यहाँ पर देखने वाले हैं। तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, अपने गूगल क्रोम पर जाएंगे, न्यू टैब ओपन कर लेंगे एंड यहाँ पर आपको सर्च करना है सोशल सर्चर। ये लिख करके आप जैसे ही एंटर करेंगे, सोशल सर्चर लिख करके जैसे ही आप एंटर करेंगे तो आपको यहाँ पर पहला लिंक दिख रहा है, इस पर आपको क्लिक कर लेना है। तो आप देख सकते हैं कि मेंशंस, यूजर, ट्रेंड्स, तो हम यूजर्स पर जाएंगे एंड यहाँ पर हम लिखेंगे coding Junction. ये लिख करके हम जैसे ही एंटर करेंगे तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि Facebook के, ट्विटर के, Instagram के, टिकटॉक के, लिंक्डइन के ऐसे काफ़ी सारे अकाउंट्स आपको यहाँ पर मिल जाएंगे। तो हम Facebook पर क्लिक करेंगे, थोड़ा सा स्क्रॉल डाउन करके देख लेते हैं। तो आप देख सकते हैं कि coding Junction का यहाँ पर आपको शो कर रहा है, coding Junction का अकाउंट Facebook का शो कर रहा है आपको, यहाँ पर इंस्ट्रक्टर के नाम भी शो कर रहा है। एंड हम क्या करते हैं, Instagram पर भी देख लेते हैं क्लिक करके। तो यहाँ पर एक अकाउंट दिखा रहा है। तो पहले वाले लिंक को जैसे ही हम ओपन करेंगे तो आप देख सकते हैं कि हमारा coding Junction official का यहाँ पर अकाउंट शो हो रहा है Instagram का। तो ये हमारा ही अकाउंट है coding Junction का। तो ऐसे आप क्या कर सकते हैं कि किसी भी अकाउंट को यहाँ पर Find कर सकते हैं सोशल सर्चर के थ्रू। I hope कि ये मेथड आपको बहुत अच्छे से समझ में आ गया होगा। इसके अलावा और भी कई सारे मेथड्स होते हैं जिसके थ्रू आप क्या कर सकते हो, किसी भी पर्सन या फिर किसी भी सोशल अकाउंट्स की इंफॉर्मेशन निकाल सकते हैं। तो इस चीज का यूज आप किसी फ्रॉड कंपनी का पता लगाने में ले सकते हैं कि कैसे आप उनको Find कर सकते हैं। एंड और भी कई सारे प्रोसेस होते हैं जिनको आप परफॉर्म करके अच्छी खासी इंफॉर्मेशन निकाल सकते हैं, जैसे कि मोबाइल नंबर की इंफॉर्मेशन। ये वीडियो केवल एजुकेशनल पर्पस है, इसका कोई भी मिसयूज आप ना करें। तो उम्मीद करता हूं कि ये वीडियो आपको बहुत अच्छे से समझ में आ गई होगी। अगर आप cybersecurity and ethical hacking से रिलेटेड प्रैक्टिकली वीडियोस देखना चाहते हैं तो अभी हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए।
अगर आप ethical hacking एक्सक्लूसिव कोर्स या फिर नेटवर्क पेन टेस्टिंग या फिर वेब एप्लीकेशन पेनेट्रेशन टेस्टिंग या फिर बग बाउंटी जैसे एक्सक्लूसिव कोर्स को ज्वाइन करना चाहते हैं तो नीचे दिए गए नंबर पर कॉन्टैक्ट करके आप इन्फॉर्मेशन ले सकते हैं एंड आप इनरोल कर सकते हैं। एंड आप पर्टिकुलर किसी मॉड्यूल को सीखना चाहते हैं या फिर रिकॉर्डेड कोर्स को परचेस करना चाहते हैं तो आप हमारी वेबसाइट पर जा करके इन कोर्सेज को आप यहाँ पर ज्वाइन कर सकते हैं। तो उम्मीद करता हूँ कि ये वीडियो आपको बहुत अच्छे से समझ में आ गई होगी। ethical hacking सीखने के लिए अभी हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। मैं मिलता हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.